मुस्कार साथियों मेरे चैनल में आपका स्वागत है मौसम है बर्साथ का कितना सुवाना बहुत अच्छा लग रहा है अभी तो बारिज भी रुप गई है मैं पहुंच चुका हूँ नर्शरी में देखिए आप मेरे दोनों तरफ बहुत सारे सजावटी पौदे कलदार पौदे और सदिय पौदे और फूलों के पौदे भी काफी दिक रहे हैं अब मैं थोड़ा रुका एक लाज स्टोनिया प्लांट में देखिए बहुत सुंदर लाल लंग के फूल खिले हैं कुछ खिलने वाले हैं देखिए यह है चांदनी बहुत सारे पौदे हैं चांदनी के हरी-हरी पतियों के बीच में छोटे सपेद रंग के फूल आसमान में तारों की तरह चमक रहे हैं और यह है लिली सपेद रंग के सुंदर फूल हरी चमकदार पतियां यह फूल बरसात में खिलते हैं गर्मी के सिजन का फूल काफी रंगों में टैलेंडोला खिला है मुझे बहुत पसंद आया यह फूल यह बरसात तक चलता है बहुत बड़े इलाके में फैली है यह नर्शरी यहाँ पर 12 मासी सिजनल सभी परकार के छोटे बड़े पौदे उपलब्द है बहुत बड़ा पौली हाउस है यहाँ पर इसके अंदर अंगिनित किसम की भरायेटी वाले पौदे हैं कुछ इंडोर और कुछ आउर्डोर प्लांट भी दिख रहे हैं मुझे यहाँ पर बहुत सारे कैक्टस भी रखे हुए इन्होंने रंग भी रंगे पीले रंग के फूल भी खिले हैं कैक्टस में यह पहली बार देखा मैंने गोदावरी के भी काफी सारी प्लांट है यहाँ पर किसी में सब्वेत रंग के फूल दिख रहे हैं और कुछ खिलने वाले हैं इनकी भी काफी सारी भराइटी यहां दिखने को मिल रही है बहुत सारे रंग बिरंगे गुरहल के प्लांड भी है यहां पर यह भी काफी मात्रा में हैं कुछ खिले हैं और कुछ खिलने वाले हैं आज मैं एक सपेद रंग का गुड़ल का पौदा यहां से लूँगा ड्रैसिना प्लांड की भी बहुत सारी भराइटी हैं यहां दिखने को मिल रही मुझे करेवन 6-7 किसम की भराइटी है यहां पे ड्रैसिना की अप्राजिता के भी काफी सारे पौद इन्होंने यहां पर रखे हुए हैं मेरी गोर्ड और गोदावरी की काफी कटिंग इन्होंने लगा रखी है यह फूल सर्दियों में खिलते हैं यह है एक जोरा के भी बहुत सारे प्लांट लाल और सपित रंग के फूल खिले हैं कुछ खिलने वाले हैं पता किया मैंने तो पता चला की यहां पर छे भरायटी के पौदे हैं कुछ सुंधर सिर्माईक के गंमले हैं यहां पर इन्होंए आदमियों की, जानवरों की और चिड़ियों की आकरती बना रखी है और दिखने में बहुत सुन्दर लग रहे हैं देखे आप ग्रोबैक भी है यहां रखे में इन्होंने लेकिन यह छोटे साइज के हैं मैं बड़े साइज का ढूंड रहा था लेकिन यह काफी छोटे हैं पौधों में इस्तेमाल होने वाली सारी सामगरी खाद बीज जो भी उसमें लगती है वो उपलब्द है आज मैंने यहां से चार फलदार पौदे भी खरीदने हैं ड्रेंगन फ्रूट अंजीर हरा फल वाला पुलम और सिता फल काफी लोगों को रोजगार भी मिला है यहां पर यह बड़ी अच्छी बात है कुल मिला कर मेरा आज का विजिट बहुत ही यादगार रहा कैसा लगा आपको आज का वीडियो शेयर करें लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बाई बाई